अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये है सुबह का टाइम। तो मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ कि मैं किस तरह से अपने जो वॉश बेसिन है और वॉश बेसिन के जो mirror होते हैं किस तरह से मैं क्लीन करती हूँ। और ये काम मैं रेगुलर बेसिस पे करती हूँ, तो इसलिए हर वक्त जो वॉश बेसिन है वो साफ़ रहते हैं और इससे कि बाथरूम बिल्कुल अच्छे साफ़ सुथरे हमेशा बने रहते हैं। तो मैं सिंपल ट्रिक यूज़ करती हूँ कि mirror साफ़ करने के लिए चाहे कोई सा भी mirror हो, मैं टूथपेस्ट का इस्तेमाल करती हूँ। तो आप कोई सा भी टूथ टूथपेस्ट ले लें, बस मेक श्योर करें कि कलर वाला ना हो, जिसमें जो जेल वाले होते हैं वो वाला टूथपेस्ट ना हो। कॉलगेट, पेप्सोडेंट जो वाइट होते हैं उसको, उससे आप mirror साफ़ करें तो बहुत अच्छी तरह से ये साफ़ हो जाते हैं, चमक आ जाते हैं, बिल्कुल नए जैसे बने रहते हैं। बस हल्का सा टूथपेस्ट mirror पे लगाया और उसमें थोड़ा सा पानी डाला और किसी भी फोम से या खाली हाथ से उसको रब कर देंगे और एक मिनट के बाद उसको हम प्लेन पानी से वॉश कर लेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इसको अगर हम पोंछने के लिए न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करें तो बहुत ही अच्छी इस पर शाइनिंग आ जाती है। अगर आप डेली साफ़ कर रहे हैं वॉश बेसिन तो खाली पानी से और न्यूज़पेपर से अगर आप mirror साफ़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है और हमेशा जो mirror होते हैं वो नए बने रहते हैं। आप ये ट्रिक किसी भी mirror पर कर सकते हैं। और वॉश बेसिन वगैरह साफ़ करने के लिए मैं सिंपल जो ब्लू वाला कपड़े धोने का साबुन होता है, जैसे मेरे यहाँ रिन आता है, रिन साबुन आता है, तो उससे मैं ये रब कर देती हूँ। जो ग्रीन वाली साइड होती है स्क्रबर की, उधर की तरफ से साबुन लगाकर हल्का सा बस मैं रब करूँगी। ये काम हम एक दो दिन के बाद अगर करते रहेंगे तो हमारे जो वॉश बेसिन्स हैं और जितने भी इस तरह की सिरेमिक की चीज़ें हैं वो बिल्कुल नई और चमकदार बनी रहती हैं। देखिए मैं आपको दिखाऊंगी कि जो टैप है वो भी इससे बिल्कुल चमक जाती है। आप किसी भी तरह का कोई हार्पिक या कोई केमिकल यूज़ ना करें। उससे क्या होता है कि जितने भी ये स्टील के जो सामान होते हैं, टैप वगैरह होते हैं, जितने भी हैंडल होते हैं, ये काले पड़ जाते हैं। लेकिन आप ये साबुन इस्तेमाल करेंगी तो देखिए कितनी शाइनिंग इसमें आ गई है और बहुत ही अच्छे लगते हैं और बिल्कुल ही एफर्टलेस है ये, कोई मेहनत इसमें ज़्यादा नहीं है और बजट फ्रेंडली तो है ही। तो इस तरह से मैं अपने सारे बाथरूम वगैरह साफ़ करती हूँ। तो इस टाइम मैंने सिर्फ वॉश बेसिन और mirror साफ़ करा है। तो अब हम चलते हैं किचन की तरफ। तो मैं अपनी बेटी के लिए बना रही हूँ लस्सी। उनको थोड़ा कह रही थी कि मुझे नाश्ते में आज लस्सी लेनी है, तो मैंने उनके लिए बनाई है लस्सी। तो जैसे कि सब बनाते हैं, दही में मैंने यहाँ पर शक्कर डाली है और आइस डाले हैं। बस इसको मैं अब चंक कर लूँगी। गर्मियों में इसी तरह के ड्रिंक्स अच्छे लगते हैं, बिल्कुल रिफ़्रेशिंग सी लस्सी हुई, कच्ची कैरी का शरबत हुआ, सत्तू हुए। मुझे रूह अफ़ज़ा वगैरह इतने रूह अफ़ज़ा या टैंग वगैरह इतना पसंद नहीं है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा केमिकल और बहुत ज़्यादा शुगर होती है। तो बेटी के लिए मैंने लस्सी में थोड़ी सी रूह अफ़ज़ा डाल दी है। अच्छा, आज था मदर डे, तो बेटी ने मुझे कार्ड बना के दिया। एक्चुअली था तो कल मदर्स डे, लेकिन उन्होंने मुझे आज बना कर दिया। वो मुझे दे नहीं पाई थी, बना तो लिया था उन्होंने, लेकिन दिया उन्होंने आज है। तो मैं दिखाती हूँ।
बड़ा प्यारा सा सिंपल सा कार्ड बनाया है। वो हंस रही थी, मम्मा आप इसको वीडियो में मत दिखाइएगा, मैंने तो जल्दी जल्दी में बनाया था, लेकिन इसमें जो मोहब्बत और प्यार है वो दिख रहा है। तो मैं आप लोगों के साथ, अपनी फ्रेंड्स के साथ ये शेयर करना चाहती हूँ। अल्लाह ताला सबके बच्चों को कामयाब करे, सबके बच्चों को अच्छे नसीब करें। अच्छा, ये है मेरा ब्रंच। नाश्ता मैंने करा नहीं था, बहुत हल्का सा मैंने बस ग्रीन टी ले ली थी और खजूर खा लिए थे। इसके बाद मैं अब कर रही हूँ नाश्ता। नाश्ता भी समझ लीजिए और लंच भी समझ लीजिए, तो ये ब्रंच हो गया। इसमें बनाए थे मैंने ओट्स, और जैसे कि आप लोगों को पता है कि मेरे अंदर इस टाइम आयरन की कमी है, तो इसमें मैंने डाल दिए खजूर, अंजीर और बादाम। तो ये हेल्दी सा एकदम मेरा ये खाना हो गया। तो आज मैं दिखा रही हूँ कि आज मैंने कुछ अपने अबायाज़ वॉश करे थे, तो मैं वो क्लिप यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि Abaya थोड़ी सी केयर मांगते हैं। वो केयर क्या है कि बस ये केयर है कि कोई भी हार्ड डिटर्जेंट हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर हो सके तो धोने के बाद इसको कंफर्ट में एक बार ज़रूर वॉश कर लें, जिससे कि इसमें बहुत अच्छी सी महक बनी रहती है और सॉफ्ट रहते हैं। अगर नहीं है आपके पास कंफर्ट तो कुछ भी नहीं है, आप सिंपली इसको जो शैम्पू होता है, हेयर शैम्पू, उसमें Abaya वॉश करें, बेस्ट चीज़ है। जो कपड़ों की सॉफ्टनेस है, Abaya की सॉफ्टनेस है, वो बनी रहती है, एक खुशबू बनी रहती है। और दूसरी चीज़ ये कि इसको डायरेक्ट सनलाइट में ना सुखाएं, इसको सेमी शेड में सुखाएं। तो मैं Abaya जब भी वॉश करती हूँ इनको अंदर ही मैं सुखाती हूँ, लेकिन इस टाइम धूप नहीं है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हल्के हल्के बादल हो रहे हैं। तो मैंने इनको सिर्फ आधे घंटे के लिए यहाँ फैलाया है, उसके बाद मैं इनको रख दूँगी और हाथ के हाथ इसको मैं आयरन करके हैंग कर दूँगी। तो इस तरह से जो इनकी मेंटेनेंस है वो भी रहती है, इनकी केयर भी होती रहती है और ये सालों साल अच्छे बने रहते हैं। अब मैं घर के लिए बना रही हूँ लंच, क्योंकि मेरा तो हो चुका है, मैं अब दोपहर में कुछ नहीं खाऊंगी। तो गर्मी का मौसम है, मैं बना रही हूँ यहाँ पर दही फुल्की। दही फुल्की दो तरह की होती हैं, एक होती है लाल मिर्च लहसुन की और एक होती है हरी मिर्च लहसुन की। तो मैं बना रही हूँ हरी मिर्च वाली। तो इसके लिए पहले मैंने हरी मिर्च, लहसुन और ज़ीरे का पेस्ट बना लिया है और उसको हमने एक बोल में डाल दिया है। अब जितना हमें दही लेना है उस, उस दही को भी हम थोड़ा सा बीट करके डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा मैं पतले की ये दही फुल्की नहीं बना रही हूँ। और फुल्की के लिए यहाँ पे मैंने बेसन में नमक, मिर्च और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालकर अच्छी तरह से बीट कर लिया है। जितना हम अच्छा बीट करेंगे उतनी सॉफ्ट हमारी फुल्की बनकर तैयार होंगी। तो दही फुल्की का मज़ा तभी होता है कि जब फुल्कियाँ बिल्कुल सॉफ्ट हो, मुंह में डालते ही घुल जाएं और उसमें बहुत अच्छा सा लहसुन का फ्लेवर आ रहा हो। तो कभी मैं लाल मिर्च की बनाती हूँ और कभी मैं हरी मिर्च की बनाती हूँ। दोनों ही मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद है और गर्मी में इसी तरह की चीज़ें अच्छी लगती हैं। दही फुल्की हुई या बूंदी वाला रायता हुआ या किसी भी सब्ज़ी का रायता हुआ, जैसे लौकी का रायता हुआ, तो ये सारी चीज़ें हैं। और दाल चावल, इस तरह की हल्की हल्की चीज़ें ही लंच में अच्छी लगती हैं। और जो थोड़ा सा हैवी सालन होता है जैसे गोश्त वगैरह हुआ, तो वो मैं डिनर के लिए बनाती हूँ। तो डिनर हमारे यहाँ जल्दी हो जाता है, उसके बाद हम जो हम लोग फिर वॉक कर लेते हैं।
तो इस तरह से ये दही फुल्की बनकर हो गई थी तैयार। अब मैं इसमें करूँगी बघार। तो बघार इसका सिंपल सिर्फ ज़ीरा और हींग का होता है। तो यहाँ मैंने इन सब चीज़ों के लिए मस्टर्ड ऑयल यूज़ करा है। तो मैंने यहाँ पर लगा दिया है हींग और ज़ीरे का बघार। और आज मैंने बनाए हैं चावल के साथ चने की दाल। तो ये सारी चीज़ें बन गई थी। अब मैं सब में <laughs> लाइन से बघार लगाऊंगी। तो अब नंबर है यहाँ पर दाल के बघार का। तो आज चने की दाल बनाई थी चावलों के साथ, तो उसमें मैंने डाला है प्याज का और हरी मिर्च का बघार, बहुत थोड़े से ऑयल में। और रोटी के साथ बनाई थी मैंने वाइट वाली उड़द की दाल के साथ, जो भुनी हुई दाल होती है ड्राई वाली वो, तो इसमें लगाया था मैंने प्याज और हींग का और ज़ीरे का बघार। तो इस तरह से लंच हो गया था तैयार। तो आज लंच में था चावल, चने की दाल और उड़द की वाइट वाली दाल भुनी हुई और रोटी और ये दही फुल्की। मैं सिर्फ दही फुल्की खाऊंगी। तो अब ये है ये रात का टाइम, मुझे और मेरे हस्बैंड को किसी काम से जाना था बाहर, तो वहाँ से हम चले गए थे अलबेग, जो कि है चिकन और फ़िश का पॉइंट। यहाँ पे बहुत ही अच्छा ब्रोस्ट मिलता है और यहाँ का जो जिंगर बर्गर होता है बहुत ही टेस्टी होता है, जो कि वो सब आज हमने उसका पार्सल लिया और घर पर लेकर आ गए थे। फिर सबने बैठकर एक साथ डिनर करा था। तो आज डिनर मुझे नहीं बनाना पड़ा था, मैं थी बिल्कुल फ्री। तो यहाँ तक था आज का वीडियो, आज की vlog. I hope कि आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। दुआ में मुझे याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।